नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। झूठ और पाखंड पूर्ण राजनीति करने के लिए और नाटक नौटंकी से भरपूर और रोज रोज दो दो तीन तीन चार चार पांच पांच प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सुर्खियों में बने रहने की कला जिस पार्टी को आती है उसका नाम है आम आदमी पार्टी, और उसके सर्वे सर्वा हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल। अतीत में अनेक ऐसे दृष्टांत हैं, अनेक ऐसे किस्से, कहानियां और घटनाएं भरी पड़ी हैं। कई लोगों ने तो मुझसे ही कहा है, मेरे ही प्रोग्राम में कहा है कि रात को ये दिल्ली की अलग-अलग जगहों पर पोस्टर लगवाते थे और फिर खुद ही अपने कार्यकर्ता भिजवा करके उन पर काली स्याही पुतवा देते थे और अगले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, वक्तव्य जारी करके, सोशल मीडिया के जरिए ये भी फैला देते थे कि देखो हमारे विरोधियों ने, और सीधे-सीधे तब तो शुरू-शुरू में तो कांग्रेस पार्टी पर ही इनके अटैक हुआ करते थे, बाद में भारतीय जनता पार्टी चूंकि सेंटर में आ गई तो भारतीय जनता पार्टी पर इन्होंने अटैक करने शुरू कर दिया कि हमारे विरोधियों ने हमारे पोस्टरों पर स्याही पुतवा दी। ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं। डॉक्टर मुनीस रायजादा मेरे साथ जुड़ते हैं, जो इनके पुराने संगी साथी रहे हैं। उनकी एक डॉक्यूमेंट्री है इनका भंडाफोड़ करते हुए, ट्रांसपेरेंसी करके है, वो यूट्यूब पर जाएंगे तो मिल जाएगी। उसमें ये जानकारी दी गई है, करनाल के एक सरदार जी थे, उनका नाम मैं भूल रहा हूं, कि हमको बाकायदा फोन कॉल किया गया, हमको बताया गया कि आप दिल्ली की सीमा से पहले रुकिए, वहां आपको एक आदमी मिल जाएगा। और वहां जब वो रुके करनाल से चल के, तो उनको नए सिम कार्ड दिए गए और कहा गया कि ये अपने मोबाइल फ़ोन में डाल लीजिए। और उसके बाद पूरा एक ड्रामा रचा गया कि जो हमारे 28 एमएलए चुन करके आए हैं, उनको अरुण जेटली और कुछ बीजेपी नेताओं के यहाँ से फ़ोन कॉल आए हैं और हमारे एमएलए की खरीद फरोख्त जो है वो शुरू कर दी गई है।
उनसे अलग अलग एमएलए को फ़ोन करने के लिए कहा गया था, ताकि एक तो ये पता लग जाए कि एमएलए टूटने के लिए तैयार हैं कि नहीं है, और एक ये अफवाह शुरू करने का मौका मिल जाए कि भारतीय जनता पार्टी वाले हमारे एमएलए तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, साजिशें रच रहे हैं, ताकि हमारी सरकार ना बनने पाए। ऐसे अनेक उदाहरण हैं। अभी एक नया कांड शुरू किया गया है, जिसमें कहा गया है कि दिल्ली मेट्रो के अलग अलग स्टेशनों पर कुछ धमकियाँ नुमा चीज़ें लिखी गई हैं और उसमें अरविंद केजरीवाल को गालियाँ दी गई हैं, धमकियाँ दी गई हैं। ये कहा गया है कि दिल्ली छोड़ दो वरना ये कर देंगे और वो कर देंगे, और इसको लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, संजय सिंह द्वारा की गई, फिर सौरभ भारद्वाज द्वारा की गई, और ये कहा गया कि साहब दिल्ली पुलिस जो है इसमें संज्ञान ले, कार्रवाई करे, और बाकी तो आप साहब छोड़ दीजिए, इसमें किसी अंकित गोयल का नाम भी ले दिया गया। फिर कहा गया कि उसके इंस्टाग्राम अकाउंट पर कुछ तस्वीरें और मैसेज जो है वो अपलोड किए गए हैं। एक मेट्रो ट्रेन के भीतर लिखा है, केजरीवाल दिल्ली छोड़ दीजिए, नहीं तो आपको तीन थप्पड़ याद रखने होंगे जो आपको चुनाव से पहले पड़े थे। अब सही और वास्तविक थप्पड़ जल्दी मिलेगा। आज की बैठक झंडे वालान में अंकित गोयल। दूसरे एक मैसेज में लिखा गया है कि दिल्ली के सीएम हमें छोड़ दें, हमें मुफ्त की चीजें नहीं चाहिए। 45 करोड़ रुपए सीएम आवास पर। एक अन्य ट्रेन में लिखा है कि नीचे दी गई बातों का आप पालन करें, जल बोर्ड का पारदर्शी ऑडिट और जिम्मेदार लोगों नेताओं की जिम्मेदारी तय करें। शराब नीति और आपके नेताओं को मिले रिश्वत पर क्या कहना है? राघव चड्ढा की आंख का इलाज एम्स या सफदरजंग या आपके किसी पसंद के भारतीय अस्पताल में क्यों नहीं हो सकता? और आपसे आखिरी उम्मीद। अब मेट्रो के एक अधिकारी का भी बयान आया है, उन्होंने बताया है कि पटेल नगर, रमेश नगर और राजीव चौक पर स्टेशनों की दीवारों पर कुछ आपत्तिजनक बातें लिखी गई हैं, उसकी जांच पड़ताल की जा रही है और इसमें हम कार्रवाई करेंगे। लेकिन जरा संजय सिंह की लैंग्वेज देखिए। अब ये कोई लिख करके गया है या इन्होंने ही लिखवा दिए रात में किसी को भेज करके, ये तो जांच का विषय है ना। पुलिस जांच करेगी, मेट्रो ट्रेन का प्रशासन जो है इसकी जांच करवाएगा, पता लग जाएगा, सीसीटीवी फुटेज मिल जाएगी, कौन लोग थे, कब आए थे, कब लिख गए, किस वाहन में आए थे, उनके मोबाइल फ़ोन अगर वो रख रहे होंगे तो उनके मोबाइल फ़ोन ट्रेस ट्रेस हो जाएंगे, पता लग जाएगा कौन है, किस पार्टी से जुड़े हुए हैं। लेकिन जल्दबाजी देखिए और झूठ और पाखंड की राजनीति देखिए कि संजय सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली और प्रेस कॉन्फ्रेंस क्या की है जरा सुन लेते हैं।
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस अरविंद केजरीवाल के ऊपर भारतीय जनता पार्टी के द्वारा एक बहुत बड़े खतरे और एक बहुत बड़े हमले की तैयारी के संबंध में है।
इनके शब्दों पर गौर करिए, भारतीय जनता पार्टी के द्वारा किसने लिखे हैं अभी तक कुछ पता नहीं, कोई गिरफ्तारी भी नहीं हुई है, कोई चेहरा भी सामने नहीं है, लेकिन ये सीधे एक राष्ट्रीय पार्टी जिसकी केंद्र में भी सरकार है, जिसकी अलग-अलग राज्यों में सरकार है, उस पर सीधे उसी अंदाज में आरोप लगाने के लिए बैठ गए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए, जैसे ये अन्ना आंदोलन से पहले एक पूरा वातावरण बनाने के लिए अपने पक्ष में एक सहानुभूति और दूसरों को कटघरे में खड़ा करने के लिए लगाते थे और भाग जाते थे। आगे सुनिए।
ये प्रेस वार्ता PMO के द्वारा संचालित हमले की योजना के संबंध में है।
यानी भारतीय जनता पार्टी को ही नहीं लपेटा है इन्होंने, PMO तक पहुंच गए, ये प्रधानमंत्री ऑफिस तक पहुंच गए।
जब से केजरीवाल जी जेल से बाहर आए हैं, लगातार ये प्रयास हो रहा है, यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर भी गृह मंत्री ने सवाल उठा दिया और इतने बौखलाए हुए हैं, इतने बौखलाए हुए हैं कि अरविंद केजरीवाल को किसी भी प्रकार की हानि पहुंचाने के लिए तैयार है। मैं तो यहां तक कहना चाहता हूं कि ऐसे हमले की योजना करने के लिए तैयार है जिसमें उनकी जान भी जा सकती है। और आप सब लोग जानते हैं, बीजेपी ने कई बार अरविंद केजरीवाल पे हमले की कोशिश की है, कोई पहली बार नहीं। और आज जगह जगह खुलेआम धमकी दी जा रही है।
मेट्रो स्टेशन पे लिखकर धमकी दी जा रही है।
इनकी अकल पर, इनकी बुद्धि पर तरस नहीं आता आप लोगों को। PMO अरविंद केजरीवाल की जान लेने की साजिश रच रहा है। भारतीय जनता पार्टी जान लेने की साजिश रच रही है और इससे पहले भी अरविंद केजरीवाल की जान कई बार लेने की कोशिश की गई। कई बार लगता है कि ये लोग कितने कायर हैं। जेड प्लस सिक्योरिटी मिली हुई है अरविंद केजरीवाल को, जेड प्लस, एसपीजी से नीचे समझ लीजिए, और इससे ज्यादा और क्या सिक्योरिटी चाहिए। और इसके बावजूद अगर इस तरह का पाखंड, इस तरह का झूठ बोल रहे हैं और बेसलेस आरोप भारतीय जनता पार्टी और PMO पर ये बैठ करके लगा रहे हैं, तो इनको, इनके खिलाफ तो गंभीर धाराओं में मामला दर्ज करके इन, इनको अरेस्ट कर लिया जाना चाहिए कि जो आप आरोप लगा रहे हैं या तो इसके सबूत दीजिए कि भारतीय जनता पार्टी ने किसी तरह की कोई साजिश रची है अरविंद केजरीवाल को मारने के लिए, या PMO से कोई साजिश रची जा रही है, इसका सबूत दीजिए। और नहीं तो देश से माफी मांगिए, पूरे मीडिया से माफी मांगिए, और इन मीडिया वालों को भी, सारे चैनलों को भी माफी मांगनी चाहिए इस बात के लिए कि बिना पुष्टि किए इन्होंने ये आरोप लगाया और हमने उसे प्रसारित कर दिया, चला दिया। इतनी गैर जिम्मेदाराना राजनीति ये लोग कर रहे हैं और किस लिए कर रहे हैं, इसका भी मैं आपको कारण बता देता हूं। जरा सुनिए अरविंद केजरीवाल को।
घोटाला हो गया, शराब घोटाला हो गया। जनता पूछ रही है इनसे, अब मैं हमें जवाब देने की, जनता पूछ रही है भाई शराब घोटाला हो गया, पैसा कहां है, कहां गया वो पैसा? खुद ही जाके ये सुप्रीम कोर्ट में कहते हैं हाँ जी पैसे की तो कोई रिकवरी नहीं हुई। तो क्या हवा में हो गया क्या शराब घोटाला? कहीं बाकी रेड वेड मारते हैं ये, कहीं नोटों की गड्डियां मिलती हैं, कहीं ज्वेलरी मिलती है, यहां तो कुछ भी नहीं मिला, चवन्नी नहीं मिली। कहते हैं सौ करोड़ का घोटाला हो गया, हजार करोड़ का हजार रुपए भी नहीं मिले, सौ रुपए भी नहीं मिले, कहां गए सारे पैसे? बिल्कुल फर्जी केस इन्होंने बना बना के हमारे लोगों को गिरफ्तार किया। अब कह रहे हैं कोई शराब।
सुप्रीम कोर्ट ने जिन शर्तों पर इनको अंतरिम बेल दी है, जरा वो शर्तें एक बार पढ़िए। शराब घोटाले के बारे में, अपने केस के बारे में ये कुछ नहीं बोलेंगे, ये कहा गया था सुप्रीम कोर्ट से। क्या ये उसका पालन कर रहे हैं? और आनंद रंगनाथन ने अपने इस ट्वीट में यही कहा है। उन्होंने कहा है कि here Arvind Kejriwal is openly Proclaiming his innocence and commenting on the liquor excise policy case. This while he was expressly barred by the Supreme Court from doing so. It was one of the condition for granted him bail. Where is the Supreme Court? On summer vacation? यानी क्या गर्मियों की छुट्टी पर चला गया है सुप्रीम कोर्ट, जो ये नहीं देख रहा है कि किन शर्तों के साथ इनको बाहर भेजा गया था और ये किस तरीके से उन शर्तों की धज्जियां उड़ा रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि कौन से वो कारण हैं जिनकी वजह से इनको इस पाखंडपूर्ण और झूठ की राजनीति का सहारा लेना पड़ रहा है। इनको लगा था कि जब अरविंद केजरीवाल को ईडी गिरफ्तार करेगी तो पूरी दिल्ली जो है वो सड़कों पर उतर आएगी और देश में बवाल हो जाएगा। यही बातें कहते थे ना ये सौरभ भारद्वाज, आतिशी मार लेना, ये सब कि साहब अरविंद केजरीवाल इतने लोकप्रिय नेता हैं कि पूरा देश सड़कों पर आ जाएगा और मतलब अगर इनका भाव मैं व्यक्त करूं तो ऐसी तैसी कर देंगे लोग इनकी। लेकिन अरविंद केजरीवाल गिरफ्तार हो गए, कोई बाहर नहीं आया। पूरी दिल्ली जो है नॉर्मल बनी रही, लोग अपनी ड्यूटी पर भी जाते रहे, अपनी दुकानें भी खोली, सारे काम करते रहे, कुछ नहीं हुआ। अरविंद केजरीवाल एक डेढ़ महीना तिहाड़ में रह करके आए हैं। ईडी ने भी उनको अपनी कस्टडी में ग्यारह दिन रखा, पूछताछ की, सारे काम किए। ये अदालतों में भी गए, हाई कोर्ट में गए, फिर सुप्रीम कोर्ट में गए और सुप्रीम कोर्ट की बड़ी मेहरबानी जिस पर अमित शाह ने तो खुल करके अपना विचार व्यक्त कर दिया कि इनको फेवर किया गया है एक तरीके से, स्पेशल ट्रीटमेंट दिया गया है इनको, वरना ऐसा होता नहीं है। ऐसे तो सब अंतरिम जमानत मांगने लगेंगे, नॉमिनेशन दाखिल करेंगे, करवाएंगे और कहेंगे कि हमें चुनाव प्रचार करना है। ये अब बाहर आए हैं, बाहर आए हैं तो भी दिल्ली की जनता का जो मूड इनको दिखाई दे रहा है लोकसभा चुनाव में, वो फेवरेबल नहीं है। अब इनको इस बात की भी संभावना नहीं लग रही है कि जो कांग्रेस के साथ इन्होंने गठबंधन किया है, तीन सीटों पर कांग्रेस लड़ रही है, चार पहिए लड़ रहे हैं, कि कांग्रेस वालों के जो वोट हैं वो हमें ट्रांसफर हो जाएंगे या हमारे वोट जो है वो कांग्रेस को ट्रांसफर हो जाएंगे।
इनको यकीन नहीं है, क्योंकि ये पहले कांग्रेस के ही खिलाफ राजनीति करके दिल्ली की सरकार पर काबिज हुए हैं। पंद्रह साल तक पहले शीला दीक्षित की ही सरकार थी जब ये इन्होंने कांग्रेस को रिप्लेस किया और ये मुख्यमंत्री बने। ये अलग बात है कि जो शुरू की सरकार बनी थी जिसमें 28 एमएलए आए थे, कांग्रेस के ही समर्थन से सरकार भी बना ली इन्होंने, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को रोकना था कांग्रेस को। तो जो उनको खत्म करके दिल्ली की सत्ता पर काबिज हुए, उन्हीं अरविंद केजरीवाल को उन्होंने समर्थन दे दिया और अब मिलकर के चुनाव लड़ रहे हैं। तो अपनी पत्नी के साथ आज ही ये रोड शो कर रहे थे और वहाँ इन्होंने क्या अपील की है, जरा पहले तो वो सुनवा देता हूँ, उसके बाद दूसरा कारण बताता हूँ जिसकी वजह से ये जो नारे वारे लिखे गए हैं या लिखवाए गए हैं और इसको तूल दिया जा रहा है और उसके लिए प्रधानमंत्री को और भारतीय जनता पार्टी को निशाने पर लिया जा रहा है, क्यों लिया जा रहा है? ताकि दिल्ली के लोग किसी तरीके से भारतीय जनता पार्टी और प्रधानमंत्री से नाराज हो जाएं और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के प्रत्याशियों को वोट देने के लिए तैयार हो जाएं। इसलिए ये छद्म और झूठ और पाखंड की राजनीति करने पर उतर आए हैं। तो इन्होंने क्या कहा है आज कांग्रेस के कार्यकर्ताओं से और फिर आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं से, जरा सुनिए।
गर्मी बहुत पड़ रही है, आलस मत कर देना, कभी एसी में बैठे रहो, पसीने आएंगे। और एक सारे जने कसम खा के जाओ, आपकी गली में जितने आम आदमी पार्टी के वोट हैं, जो जो आम आदमी पार्टी के वोट है, गली में एक एक वोट पड़ना चाहिए। किसी को घर में मत बैठने देना, पक्की बात। जो कांग्रेस वाले हैं वो भी सुन लो, जो जो कांग्रेस के वोट हैं वो भी पड़ेंगे आम आदमी पार्टी को, और कांग्रेस वाले में आम आदमी पार्टी कांग्रेस को डालेगी।
इनको यकीन नहीं है कि वोट ट्रांसफर हो पाएगा, यानी आम आदमी पार्टी के समर्थक कांग्रेस को वोट दे ही देंगे या कांग्रेस वाले इनको वोट दे ही देंगे। अब ये झूठ की पाखंड की राजनीति क्यों की जा रही है? क्योंकि स्वाति मालीवाल के साथ जो कांड हुआ है सीएम हाउस में, उससे इनकी बहुत छिचालेदार हो गई है दिल्ली में। वो एक पुरानी कहावत है ना कि गए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास। आए तो थे अपनी पार्टी को संबल देने के लिए, चुनाव प्रचार करके उसके पक्ष में एक वातावरण बनाने के लिए और अपने पक्ष में एक सहानुभूति लहर टटोलने के लिए कि है कि नहीं है।
और जिस तरह की बयानबाजी हो रही थी इनकी तरफ से शुरू से ही, उससे ये लोग ये प्रयास भी कर रहे थे, लेकिन वो सहानुभूति वहानुभूति कहीं नहीं है। ना इनकी गिरफ्तारी पर वो दिखाई दी, ना इनके रिहा होकर के आने पर दिखाई दी। ऊपर से ये कांड और हो गया कि अपनी ही महिला एमपी के साथ अपने ही घर में अपने ही निजी सचिव से मारपीट करवा दी। अब इससे जो बदनामी हो रही है और छिचालेदारी हो रही है, उससे ध्यान डाइवर्ट करने के लिए कभी तो कहते हैं कि हम सब इकट्ठा होकर के भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस पर आ रहे हैं और हमें मोदी जी आप गिरफ्तार कर लो। कभी अब मेट्रो स्टेशनों की दीवारों पर नारे लिखवा करके कह रहे हैं कि ये सब भारतीय जनता पार्टी करवा रही है अरविंद केजरीवाल पर हमले करवाने के लिए और PMO से साजिश रची जा रही है। यानी सूत ना कपास और जुलाहे से लट्ठम लट्ठा, कोई सबूत नहीं, कुछ नहीं। और ये नारे वारे, ये धमकियां लिखवाई किसने हैं, इसकी भी जांच हो जाएगी, पकड़ा जाएगा कोई ना कोई आदमी और पता लग जाएगा अल्टीमेटली कि किसने भेजा था और इसके पीछे मकसद एक्चुअल में क्या था। तो ये जो हालात हैं दिल्ली के, ऐसा लगता है कि ये अपने ही बुने जाल में फंस गए हैं। गड्ढा तो दूसरों के लिए खोद रहे थे, उसमें खुद ही गिर गए हैं और अब उससे निकलने के लिए हाथ पैर मार रहे हैं। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।